सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends, myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक टॉनिक्स के बारे में, यानी सिरप्स के बारे में। तो जानेंगे ये होम्योपैथिक सिरप्स किस काम में उपयोग किए जाते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक Treatment पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूँगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को टैप कर लें, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस हम आपके लिए रोजाना लेकर आते रहते हैं। दोस्तों, आज मेरे पास है कुछ बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही ज़्यादा उपयोगी और बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले होम्योपैथिक टॉनिक्स। तो एक एक करके जानेंगे ये किस प्रकार के टॉनिक्स हैं और किस किस बीमारी में इनका उपयोग किया जाता है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बात करती हूँ जी एच फॉस टॉनिक के बारे में, जो है हैसलैब कंपनी का। तो ये हैसलैब G H phos tonic with vitamin B and iron, यानी जिन लोगों को विटामिन की कमी होती है, विटामिन की कमी होती है, स्पेशली विटामिन बी की कमी होती है, तो विटामिन बी की कमी को पूरा करने के लिए यहाँ पर हमारे पास ये टॉनिक उपलब्ध है, जिसका नाम है जी एच फॉस टॉनिक। और ये है एच एस एल कंपनी का, हैसलैब कंपनी का ये प्रोडक्ट आता है, जो कि नर्व टॉनिक होता है, विटामिन की डिफिशियंसी, आलसपन और सुस्ती के लिए होता है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर इसकी जो हैसलैब कंपनी का जी एच फॉस टॉनिक है, ख़ास तौर पे जिन लोगों को ये शिकायत रहती है कि मुझे शरीर में कमजोरी, आलसपन और विटामिन की कमी है, वो लोग इसका प्रयोग कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास alpha tonic with ginseng. Alpha tonic with ginseng ये एस बी एल कंपनी का प्रोडक्ट होता है। अल्फा टॉनिक विद जिनसेंग आपका स्पेशली रहता है लॉस ऑफ एपेटाइट, यानी जिन लोगों को भूख नहीं लगती है, जनरल बॉडी में वीकनेस रहती है, वजन नहीं बढ़ता है, कमजोरी लगती है हमेशा, वो लोग इस टॉनिक का प्रयोग कर सकते हैं। तो खास तौर पे loss of appetite, weight gain, भूख ना लगना, कमजोरी की शिकायत, उसके लिए आप अल्फा टॉनिक विद जिनसेंग का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, नेक्स्ट प्रोडक्ट है हमारे पास वीजल कंपनी का हाइमूसा सिरप। ये आता है आपका वीजल कंपनी, वीजल कंपनी का हाइमूसा सिरप, ये होता है आपका सियाटिका की प्रॉब्लम के लिए। कई बार लोगों को कंप्लेन रहती है कि पैरों में दर्द होता है, हमें स्पॉन्डिलाइटिस की प्रॉब्लम रहती है, मांसपेशियों में दर्द महसूस करते हैं। तो जो भी ठंड की वजह से आपको हाथ पैरों में दर्द, कमर दर्द, या आपको ऐसा लगता है कि पूरे मसल्स में पेन हो रहा है, फ्रोजन शोल्डर के पेन है, जॉइंट पेन है, उस सभी कंडीशन में हाइमूसा सिरप का उपयोग किया जाता है। ये हाइमूसा सिरप वीजल कंपनी का प्रोडक्ट है।
नेक्स्ट यहाँ पर है हमारे पास एस बी एल कंपनी का स्टोबल कफ सिरप। ये जो S B L स्टोबल कफ सिरप है कफ के लिए, यानी सर्दी खांसी के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे है, इसमें इंडिकेशंस भी दिखा देती हूँ मैं आपको। इंडिकेशंस लिखा dry and productive cough, smokers cough, laryngitis, bronchitis and tracheitis. यानी बेसिकली आपको जो सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है उस सभी कंडीशन में इस स्टोबल कफ सिरप का प्रयोग किया जाता है। स्टोबल कफ सिरप SBL company का प्रोडक्ट होता है। नेक्स्ट हमारे पास सिरप है यूट्रोफाइन सिरप। यूट्रोफाइन सिरप भी एसबीएल कंपनी का है। यूट्रोफाइन यूट्रस को फाइन करने के लिए, यानी यूट्रस की हेल्थ के लिए फीमेल सिरप है, यानी महिलाओं में उसका उपयोग किया जाता है। महिलाओं में आपके गर्भाशय को हेल्दी रखने के लिए इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। Uterine tonic pain back and tired feeling, यानी खास तौर पे महिलाओं में जो कमर दर्द होता है, स्पेशली आपको पीरियड्स के समय इस तरह के इशू रहते हैं या इन जनरल भी इशू रहते हैं, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो स्पेशली ये महिलाओं के लिए ही होता है और सिर्फ फीमेल ही इसका प्रयोग करती हैं। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको कुछ बहुत ही पॉपुलर होम्योपैथिक सिरप्स के बारे में जानकारी दी है कि आप कौन सा सिरप यूज कर सकते हैं किस तरह की परेशानी में। तो इसकी डोजेस भी यहाँ पे मेंशन रहती है इंडिकेशंस में। जैसे कई लोगों का ये फिर क्वेश्चन होगा कि हम डोजेस किस तरह से लें, तो कुछ में तो लिखा है एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन और कुछ में लिखा है डोजेस ऑलरेडी मेंशन है। जैसे कि जी एस फर्स्ट में लिखा है एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन, जैसा आपको फिजिशियन आपकी नीड के अकॉर्डिंग सजेस्ट करे, तो मैं आपको इसको एक एक चम्मच सुबह शाम लेने का सजेशन दूंगी। एक चम्मच अप्रॉक्सीमेटली फाइव एम एल के बराबर है, तो फाइव एम एल सुबह, फाइव एम एल शाम को। और अगर बच्चे को दे रहा है तो डोज हाफ कर देनी है, टू पॉइंट फाइव एम एल या आधा चम्मच, ये छोटा वाला चम्मच बच्चे को सुबह शाम देना है। अल्फा टॉनिक विद जिनसेंग की डोजेस बता देती हूँ आपको। अल्फा टॉनिक विद जिनसेंग आपको एडल्ट को देना है दस एम एल और बच्चे को देना है पाँच एम एल, यानी एडल्ट डोज रहेगी तो टू, आप टू फुल स्पून देंगे और बच्चे को देना है तो एक फुल स्पून आपको देना है। और इसे खाना खाने के पहले दिया जाता है, ठीक है। और दिन भर में तीन बार आपको इसे रिपीट रिपीट करना है। हाइमूसा सिरप, हाइमूसा सिरप आपका है, इसको एक एक चम्मच दिन भर में तीन बार पीना है। एक एक चम्मच दिन भर में तीन बार आप इसे ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपकी कफ सिरप। तो ये कफ सिरप में आपको एडल्ट डोज में फाइव एम एल और बच्चे को टू पॉइंट फाइव एम एल देना और दिन भर में तीन से चार बार इसे रिपीट करना है। तो एडल्ट में पाँच एम एल और बच्चों को ढाई एम एल दिन भर में तीन से चार बार आप कफ सिरप को रिपीट करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं यूट्रोफाइन सिरप, आपका यूट्रस वाला जो है ये पाँच एम एल दिन भर में तीन बार देना है, तो five M L three times a day आपको इसको रिपीट करना है। यूट्रस वाला जो सिरप है यूट्रोफाइन सिरप, तो इस प्रकार से आप इस सिरप का भी सेवन कर सकते हैं।
आपको ये सिरप कहाँ मिलेंगे? किसी भी होम्योपैथिक शॉप से आप लोग जाके इस सिरप को परचेज कर सकते हैं। किस बीमारी में कौन सा सिरप उपयोगी है उसकी जानकारी मैंने दे दी है। कहाँ से मिल सकता है? होम्योपैथिक शॉप पे मिल सकता है। Online W W dot Shree Homoeo centre dot com से भी आप लोग ले सकते हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन या मेरे लाइव सेशन में पूछ सकते हैं। मेरे लाइव सेशन की टाइमिंग है आफ्टरनून में वन पी एम पर और इवनिंग में सेवन पी एम अप्रॉक्सीमेटली मैं लाइव सेशंस लेकर आती हूँ, जिसमें आप लोग मेरे साथ जुड़ करके कोई भी डाउट हो वो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। और यदि आपके पास कोई सुझाव हो या आप चाहते हैं आपके किसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं तो आप लोग प्लीज़ अपना वीडियो जरूर से शेयर करिएगा, आपका टॉपिक शेयर करिएगा ताकि हम जल्द से जल्द उसके ऊपर वीडियो बना सकें। इसी के साथ साथ दोस्तों यदि आपको हमारी बताई हुई किसी भी दवा लेने के फ़ायदा होता है तो आप उसके बारे में एक छोटा सा रिव्यू ज़रूर से शेयर करिएगा हमारे यूट्यूब कमेंट सेक्शन पे। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।